Batteries preventive maintenance. आज की वीडियो में मैं आपको batteries की हेल्थ चेक करने के बारे में और उसका चार्ज स्टेटस चेक करने के बारे में बताऊंगा कि जब भी आप battery की मेंटेनेंस करें तो क्या-क्या चीज़ें चेक करना बहुत ज़रूरी हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं battery की specific gravity से। Specific gravity check करने से हमें battery की हेल्थ और उसकी जो चार्जिंग स्टेट है उसके बारे में पता चलता है कि अगर battery फुली चार्ज है, डिस्चार्ज है या क्या है। अगर battery की हेल्थ और चार्जिंग का स्टेटस हम चेक करते हैं हाइग्रोमीटर से, अगर फुली चार्ज होगी तो 1.26 से 1.3 होगा, पार्शियली चार्ज में 1.2 से 1.25 होगा और जब डिस्चार्ज होगी तो specific gravity 1.1 से लेस होगी और इससे हमें battery की हेल्थ के बारे में भी पता चलता है। तो जब भी आप batteries की मेंटेनेंस करें तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आप उसकी जो Electrolyte है उसकी specific gravity check करें। Specific gravity check करने के बाद जो आपकी battery है उसके Voltage आप चेक करें। अपने मल्टीमीटर को डीसी पे रख के, डीसी Voltage पे रख के हम पर सेल का Voltage check करेंगे। जिस तरह के हमारे पास जो यहाँ सेल है, एक battery है, उसके Voltage हैं, जो रेटेड Voltage हैं वो 2 वोल्ट हैं। तो हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि हमारी battery के जो Voltage आ रहे हैं, जिस तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं 2.18 आ रहे हैं। 2.18 क्योंकि रेटेड Voltage हमारे 2 हैं, अब ये battery हमारी फुली चार्ज है। तो Voltage check करने के बाद आप batteries की Cleaning बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप battery बैंक की मेंटेनेंस करने जाएं तो उसकी प्रॉपर Cleaning करें with the help of blower या फिर कोई कॉटन रेग लेके उसको अच्छी तरह से क्लीन करें। उसके ऊपर कोई डस्ट, कोई ऐसी चीज़ हो तो उसको प्रॉपर तरीके से Cleaning करना बहुत ज़रूरी है। तो जो हमारा ये सिस्टम लगा हुआ है ये 110 वोल्ट का है, 54 batteries इसमें लगी हुई हैं। तो हम उसके बाद इसका terminal Voltage check करेंगे कि जो टोटल अगर हम सीरीज़ में सम करें सब वोल्टेजेस को तो हमारा जो टोटल Voltage है वो आ रहा है या नहीं। तो terminal Voltage हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं 118 वोल्ट्स शो करा रहा है, यानी कि जो टोटल Voltage है वो 118 वोल्ट है, 2.18 सिंगल battery के Voltage थे। उसके बाद इसका जो water Level है उसको हम चेक करते हैं कि मैक्सिमम से कम हो और मिनिमम लेवल से अप होना बहुत ज़रूरी है। अगर तो इसका Electrolyte Level कम है तो उसको हम टॉप अप करते हैं। रूम के अंदर प्रॉपर Ventilation होनी चाहिए जो फ्यूम्स हैं ताकि वो निकलते रहें, और रूम के अंदर एक कंट्रोल टेम्परेचर होना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह यहाँ आप देख सकते हैं टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए लगा हुआ है, अभी 33 डिग्री सी है।
जब भी आप batteries की मेंटेनेंस करें तो प्रॉपर पीपीईज़ पहन के करना मेंटेनेंस बहुत ज़रूरी है। तो अगर खुदा ना खास्ता आपको कोई एसिड लग जाता है या कुछ ऐसा आ, कोई इलेक्ट्रोलाइट आपके ऊपर टच हो जाता है तो उसके लिए एक इमरजेंसी शॉवर लगा हुआ होता है। इसको आप हमेशा चेक करें कि ये प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में है या नहीं है। तो batteries की PM करने के साथ साथ अपनी सेफ्टी को बहुत ज़रूरी है कि अपनी सेफ्टी का ख्याल रखा जाए ताकि आप सेफ़ होंगे तो आपका इक्विपमेंट भी सेफ़ होगा। तो यही batteries की प्रिवेंटिव मेंटेनेंस के बारे में था। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.